देखिए, ये पॉलिटिकल मुद्दा है ही नहीं, इसको तो ये एक तरीके से प्रेसिपिटेट करके दिखाने की कोशिश की जा रही है कि साहब देखिए तुष्टीकरण की राजनीति है, सब कुछ मुसलमानों के फेवर में है, पाकिस्तान से बातचीत करेंगे। अरे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया 1947 से लेकर के आज तक हर सबसीक्वेंट गवर्नमेंट ने पाकिस्तान के साथ टॉक्स करने की कोशिश करी है, including prime minister Vajpayee, including prime minister Modi. हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर भी गए थे, नवाज शरीफ से मिलकर के आए थे, और मैं तो उसको वेलकम करता हूं कि अच्छा मूव था प्राइम मिनिस्टर मोदी का जब वो मिले थे नवाज शरीफ से कि टॉक्स को करिए। देयर इज नो पॉइंट कि दोनों कंट्रीज जो पुअर कंट्रीज हैं वो वेस्ट करें पैसे को डिफेंस पे।
How can you compare Pakistan with India now sir?
तो एक, एक जो सिविलाइज्ड जो हमारा भी एक स्टैंड रहा है।
नहीं देखिए, I have I have a strong objection Vivek ji, I, मैं आपकी बहुत माजरत करता हूं, बहुत सम्मान करता हूं, लेकिन मेरी
जी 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 जी
मैं उत्तर दे दूं
स्ट्रांग ऑब्जेक्शन है। अब आप कह रहे हैं कि दोनों पुअर कंट्रीज है, देखिए पाकिस्तान के साथ हमारा कोई मुकाबला नहीं है, फर्स्ट पॉइंट।
जी जी जी
सेकंड पॉइंट, 370 पर हाल ही में पाकिस्तान का जो स्टैंड है पिछले 15 दिन पहले या 25 दिन पहले का, वो स्टैंड हमें बिल्कुल क्लियर है।
जी एब्सोल्युटली जी
उसके बावजूद हम कह रहे हैं कि, आ, पाकिस्तान के साथ बात होगी, यानी इंडिया अलायंस की अगर सरकार आएगी, इंडिया अलायंस की अगर सरकार आएगी तो चिदम्बरम कह चुके हैं सीए को समाप्त करेगी।
जी नहीं देखिए देखिए जी
इंडिया अलायंस की अगर सरकार आएगी तो पाकिस्तान से भी बातचीत होगी। इससे पहले आप लोग कह चुके हो कि 370 को भी हम खत्म करेंगे।
जी जी
मतलब हम करना क्या चाहते हैं? जो चाइना और पाकिस्तान चाहेगा वो कर देंगे क्या?
जी नहीं, हमारे, हमारा बड़ा क्लियर स्टैंड है। देखिए देखिए देखिए, जो एक हमारी एक जो इमेज गई है, अब ये पाकिस्तान की बात तो कर दी गौरव भाई ने, लेकिन इनसे पूछे कि जी ट्वेंटी जब खत्म हुआ और उसके बाद जो बाइडेन को इंटरव्यू नहीं देने दिया गया और वो वियतनाम पहुंचे और वहां जाकर के जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करी तो कहा I I I talk to prime minister Modi and I mentioned and I talk to him and pointed out about the bad human rights record in this country regarding minorities. ये स्टेटमेंट दिया उन्होंने वहां पे। अब अमेरिका भी आपका दुश्मन है, अगर बाकी के यूरोपियन मुल्कों के अंदर हमारे ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड की बात आती है और जो एंटी माइनॉरिटीज हमारे स्टेटमेंट्स हैं यहाँ पे हमारे मुल्क में, हमारी क्या स्टैंडिंग है इस वक्त?
मैं उत्तर दे दूं अब अमीश जी?
What is the international standing of India?
okay, Gaurav, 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 गौरव भाटिया, गौरव भाटिया का रिप्लाई मस्त हो जाता है।
160 के नीचे है, 166 है शायद।
विवेक, विवेक शांत, विवेक शांत, गौरव भाटिया
जी जी जी,
हाँ। देखिए, पहले तो मैं ये बता दूं, लेफ्ट का मैनिफेस्टो जो आया उसमें खुद लिखा हुआ है अमीश जी कि पाकिस्तान और चीन से रिश्ते और मधुर बनाएंगे और अमेरिका से जो है हम रिश्ते इतने मजबूत हैं वो नहीं रखना चाहते हैं, और साथ में जो हमारे न्यूक्लियर परमाणु हथियार हैं उनको भी कम करेंगे।
जी,
तो मैं तो समझता हूं ये बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना बयान है और मैनिफेस्टो है और भारत विरोधी है। ये क्या बोलेंगे पाकिस्तान में, जो उन्नीस सौ बासठ की जंग में कह रहे थे कि भारत के सिपाहियों के लिए खून मत दो, चीन के साथ खड़े थे, वो हमसे क्या पूछेंगे? इनसे तो बात करना ही बेकार है।
जवाब, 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 जवाब ले लेते हैं।
लेकिन हमारी साख क्या है, हमारी साख क्या है मैं जरूर बता दूं, प्लीज मैं अपनी बात पूरी कर लूं।
कोई चीन के साथ, हाँ अब आप सुन लीजिए, आप सुन लीजिए। जी आपकी साख आपकी साख गौरव भाई गौरव भाई इस देश के अंदर पहले भी पाकिस्तान के साथ युद्ध हुए हैं।
मैं बात पूरी करूंगा, फिर आप बोलिए। हमारी साख क्या है मैं बता रहा हूं, सुनिए तो। अब आप सुनना नहीं चाहते, यही दिक्कत है और आप टक्कर करवा देते हैं अमित जी।
नहीं नहीं आ, आप सुने दस मिनट दस सेकंड सुन ले मुझे फिर रिस्पॉन्ड करिए आप।
अमित जी मैं अपनी बात पूरी क्यों नहीं कर सकता?
नहीं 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 मैं टक्कर कोई नहीं कर रहा है आपसे।
ये कौन सा तरीका है बताइए। मैं अपनी बात पूरी करूंगा, वो अपनी बात रखेंगे।
ए, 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 एक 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 करके एक एक
अच्छा चलिए आप अपनी बात पूरी करिए।
विवेक भाई आप रुकिए अभी, आप प्लीज।
एक एक करके okay ओके गौरव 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 आप अपनी 20 सेकंड में बात समाप्त करिए then Vivek I give you a chance okay
हाँ आप करिए करिए। ठीक।
मैं मैं बताता हूं, हमारी हमारी साख ये है कि हम पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है और हम लोग S four hundred missile system लेते हैं रूस से, लेकिन अपाचे चिनूक लेते हैं यूएस से, राफेल लेते हैं फ्रांस से।
जी okay sure.
इनके समय में यूपीए का हिस्सा थे, दलाली करते थे, राफेल नहीं आ पाए। जी ट्वेंटी समिट हमने होस्ट करी है, ओलंपिक्स हम आगे दावेदारी करेंगे होस्ट करने की। पपुआ न्यू गिनी का प्रधानमंत्री जो है वो पैर छूता है हमारे प्रधानमंत्री के, आशीर्वाद लेता है। ये हमारी आज साख है और हमारी साख जब बढ़ती है
ठीक है गौरव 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 you made your point okay Sunil Yadav Sunil
Now respond now
तो इनको दर्द
Yadav भी कुछ कहना चाह
let me
होता है।
रहे हैं।
respond let me respond.
सुनील यादव सुनील यादव भी कुछ कहना चाह रहे हैं विवेक जी भी कुछ कहना चाह रहे हैं। Vivek Vivek I come to you Sunil Yadav.